power of compounding जानते हो? अगर हम पाँच हजार रुपये हर महीने पाँच साल के लिए इन्वेस्ट करेंगे तो ये वैल्यू बनेगी, लेकिन अगर यही पाँच हजार को दस साल तक इन्वेस्ट करते रहेंगे तो ये वैल्यू बनेगी, और हर महीने यही पाँच हजार को अगर पंद्रह साल इन्वेस्ट किया तो ये टोटल वैल्यू बनेगी। है ना इंटरेस्टिंग? चलो फ्रेंड्स के साथ शेयर करो।